Kids welcome back to my YouTube channel Kids Learning. मैं आशा करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे। चलिए आज हम करेंगे डीओ द्वारा दी गई वर्कशीट दिनांक बाईस दस दो हजार इक्कीस, क्रमांक संख्या 94। आज की वर्कशीट हमारी मैथमेटिक्स वर्कशीट है जो क्लास टू के लिए है। यहाँ पर ए बी सी जो भी आपका सेक्शन हो लिख लीजिएगा। आज हम करेंगे related learning outcome works with numbers up to hundred, split numbers in the tens and ones. यहाँ पे स्टूडेंट अपना नाम लिखेंगे, यहाँ पे क्लास टीचर का नाम लिखेंगे। तो चलिए बच्चों बिना किसी देरी के वर्कशीट शुरू करते हैं। चित्र पहेली। दिए गए चित्रों को एक जैसा बनाने की कोशिश की गई थी, परंतु बनाते समय चित्र दो में कुछ गलतियां हो गई। आप इन्हीं चार गलतियों को ढूंढकर अपने अध्यापक और अध्यापिका के साथ साझा कीजिए। बच्चों यहाँ दो चित्र एक जैसा बनाने की कोशिश की गई थी, पर चित्र दो में कुछ गलतियां हो गई हैं। चलिए वो चार गलतियां ढूंढते हैं। देखिए यहाँ पे पहला गिफ्ट नहीं है, पहली गलती। यहाँ पे एक डॉग नहीं है, ये दूसरी। और यहाँ पे देखिए इस डॉग के पीछे क्रिसमस ट्री नहीं है, ये है तीसरी। और यहाँ पे स्टार मिसिंग है, ये चौथी। आपको और गलतियां मिले तो बता सकते हैं आप मुझे। चलिए आगे देखते क्या है। कितनी ईंटें। नदीम के पापा एक नया कमरा बनवा रहे हैं। सुभाष अंकल उनके यहाँ मजदूरी का काम करते हैं। एक दिन नदीम ने देखा कि वो एक साथ दस ईंटों का ढेर अपने सिर पर उठा लेते हैं। नदीम ने अंकल को पसीने से लथपथ देखा, उन्हें पानी पिलाया। वह ईंटों के ढेरों और अतिरिक्त ईंटों को देखकर उन्हें गिनने की कोशिश करने लगा। देखते हैं नदीम किस तरह से कोशिश किया गिनने की। ये है ईंटों के दस ईंटों के दो ढेर। ये देखिए दस ईंटों के हैं, गिन लेते हैं। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस। तो ये दस दस यानी बीस ईंटें। और यहाँ पे जो बची हुई ईंटें और एक दो तीन, तीन ईंटें जो बची हैं तो कुल कितने हो गए? ट्वेंटी थ्री ईंटें, तेईस ईंटें। तो चलिए देखते हैं क्या है। आप नीचे दी गई ईंटों के ढेरों और अतिरिक्त ईंटों की संख्या देखकर बताइए कि इन्हें मिलाकर कितने ईंटें हैं। बच्चों यहाँ पे आपको ईंटों के ढेरे और अतिरिक्त ईंटों को मिलाकर बताने कितने ईंटें हैं। जैसे देखिए दस ईंटों के ढेर यहाँ दिए हैं, अतिरिक्त ईंटें और ईंटों की कुल संख्या कितनी है। तो चलिए देखते हैं। दस ईंटें, तीन ढेर हैं दस ईंटों के, तो कितने हो गए? तीस। और अतिरिक्त कितने हैं? पांच, तो मिलके हो गए पैंतीस। तो यहाँ पे देखिए ये चार ईंटों के ढेर हैं तो हो गए चालीस। और ये सात अतिरिक्त तो कितने हो गए? सैतालीस, फोर्टी सेवन, फोर्टी सेवन ईंटें। और ये देखिए यहाँ पे छह ईंटों के ढेर हैं, दस ईंटों में छह ईंटों के ढेर है तो साठ। और यहाँ पे आपको बता देती हूँ ये हो गए तीस, ये हो गए चालीस और ये हो गए साठ।
ठीक, और ये बचे हुए ईंटें, उनको बाद में आप ऐसे ही जोड़ दीजिएगा, पाँच, सात, और ये है नौ तो ये हो गए सिक्सटी नाइन बच्चों, सिक्सटी नाइन ईंटें, सॉरी, ये हो गए सिक्सटी नाइन ईंटें, और यहाँ पे ईंटों की संख्या हो गई सिक्सटी नाइन, और ये है एट ईंटों का ढेर तो एट ईंटों का ढेर मतलब अस्सी, और ये एक तो हो गए इक्यासी, एटी वन ईंटों की संख्या, और यहाँ पे देखिए सात ढेर है तो हो गए सत्तर तो सत्तर, और ये है दो, हो गए सेवेंटी टू यानी बहत्तर, और ये है नौ, हो गए नब्बे, और ये ज़ीरो तो नब्बे ईंटों के संख्या। और चलिए बच्चों आगे देख लेते हैं क्या है। अभिभावकों के लिए सुझाव है कि बच्चों के साथ हमारे दैनिक जीवन में सहायक व्यक्तियों और मजदूरों, बढ़ई, बिजली काम करने वालों और पानी की पाइपलाइन की फिटिंग करने वाले इत्यादि के महत्व के बारे में बच्चों से बातचीत करें। और आज का कोविड का मैसेज है कि जब भी बाहर निकले मास्क ज़रूर लगाएँ। तब तक अपना ध्यान रखें। Bye bye.